Hello everyone, welcome to the Study Glows. मेरा नाम है प्रशांत मिश्रा। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं इंडिया का जो deep ocean mission launch है उससे रिलेटेड। इससे रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपको मिल जाएगी। या आप deep ocean में जाओगे तो कुछ इस तरह का फ्लोरा एंड फौना आपको देखने के लिए मिलता है। तो deep ocean mission में क्या क्या कंपोनेंट्स हैं, इंडिया को उससे क्या क्या फायदे होने वाले हैं, उसको हम डिटेल में आज समझते हैं। यूनियन कैबिनेट ने इसको अप्रूव किया है। यूनियन कैबिनेट ने बोला है कि वो एक सबमर्सिबल व्हीकल बनाने के लिए पैसे दे रहा है। सबमर्सिबल मतलब जो जमीन के, जो पानी के अंदर जा सके। ये आप देख रहे हो सबमर्सिबल, सबमर्सिबल व्हीकल जो 6000 मीटर की गहराई में जाके हंट कर सके। हंट मतलब वहां पे शिकार नहीं करना है, हंट मतलब वहां पे खोज करना है। किसका खोज करना है? प्रेशियस मेटल्स का खोज करना है। सी बेड जो है, सी का जो बेड है वो प्रेशियस मेटल से भरा पड़ा है, उसका खोज करने के लिए वहां पे सबमर्सिबल व्हीकल बनाया जा रहा है। तो अब बात यह आती है कि क्या इंडिया ऐसा पहला कंट्री होगा? तो बिल्कुल नहीं, इंडिया ऐसा सिक्स कंट्री होगा जिसके पास ये टेक्नोलॉजी है। 6000 मीटर मतलब हम लोग 6 किलोमीटर अंदर की बात कर रहे हैं। आप खुद सोचो 6 किलोमीटर अंदर अगर कोई व्हीकल होगा, ऊपर से पानी का फोर्स कितना ज्यादा पड़ रहा होगा। तो ऑब्वियसली ये व्हीकल क्या होना चाहिए, काफी मजबूत होना चाहिए। इसके अंदर अगर कोई बैठा हुआ है तो उसको वो फोर्स, वो प्रेशर फील नहीं होना चाहिए, वो इजीली काम कर लेना चाहिए। इसलिए ये टेक्नोलॉजी इतनी आसान भी नहीं है, बट इसके लिए पैसे अलोकेट यूनियन कैबिनेट ने कर दिए हैं। 2018 से ये मिशन एक्सपेक्ट किया जा रहा है। 4077 करोड़ नेक्स्ट 5 इयर्स में खर्च होंगे, जिसमें जो 2021 से 2024 तक 2823 करोड़ खर्च होंगे। और इसकी नोडल मिनिस्ट्री कौन रहेगी? The ministry of earth sciences जो होगी इसकी नोडल मिनिस्ट्री होगी। कभी-कभी एग्जाम में खासकर प्रीलिम्स में आपसे पूछ दिया जाता है कि कौन सी मिनिस्ट्री इससे एसोसिएटेड है, तो आप क्या बताओगे? मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज बताओगे। और साथ साथ मल्टी इंस्टीट्यूशनल मिशन है, मतलब और भी बहुत सारे इंस्टीट्यूशन होंगे जिसके साथ एसोसिएटेड रहेंगे। इस मिशन के टोटल 6 कंपोनेंट है। 6 कंपोनेंट मतलब 6 कंपोनेंट है, 6 पार्ट में मिशन डिवाइडेड है। सिर्फ एक काम नहीं करना, वो 6 पार्ट क्या है उसको समझते हैं। तो ऑब्वियसली पहला है 6000 मीटर तक डेप्थ में जाना, वहां पे सेंसर वगैरह टूल्स वगैरह यूज करना, ये आपका पहला पार्ट है। तो यूज क्यों करना है? यूज इसलिए करना है कि वहां पे माइनिंग वगैरह की जा सके। किसकी माइनिंग की जा सके? Polymetallic nodules. माइनिंग मतलब वहां पे जो भी मिनरल्स वगैरह हैं उनको निकाले जा सके। पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स बहुत लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा, जो सेंट्रल indian ocean में डेप्थ में पाए जाते हैं, नीचे की तरफ पाए जाते हैं, वो पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स हैं। पॉलीमेटालिक नोड्यूल आप सीबेड देखोगे तो कुछ इस तरह से आलू आलू जैसे दिखते हैं आपको, पोटैटो शेप में दिखते हैं। मेनली इसमें मैग्नीज होता है, बट सिर्फ मैग्नीज नहीं होता, मैग्नीज आयरन के अलावा वहां पे निकल, कॉपर, कोबाल्ट, लेड, ये सारी चीजें होती हैं जो इकोनॉमिक और स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस की होती हैं। तो पहला मिशन यही कहता है कि भैया अंदर जाओ, ये जो पॉलीमेटालिक नॉड्यूल्स है उसके लिए आप क्या करो, इनकी खोज करो, क्योंकि ये, ये चाहिए, ये इंडियन गवर्नमेंट को चाहिए, इंडिया को चाहिए। तो मिशन का पहला कंपोनेंट यही है। और यूनाइटेड नेशन ने क्या किया है, इंडिया को ऑथराइज कर रखा है कमर्शियल एक्सप्लोरेशन के लिए भी। ऑब्वियसली अभी उस पर कोई कोड नहीं बना, जब कोड बन जाएगा तो कैसे कमर्शियली उसको एक्सप्लॉइट किया जा सके वो इंडिया को पता चलेगा। तो पहले तो पता लगाएंगे, खोज करेंगे, तो फिर उसका एक्सप्लॉइटेशन स्टार्ट होगा फ्यूचर में। सेकेंड चीज क्या है, understanding climate variable. Climate variable, climate change बहुत ज्यादा हो रहा है और ओशियन क्लाइमेट वेरिएबल में एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपोनेंट है। तो अगर कोई बहुत नीचे जाएगा, नीचे जाके और ओशियन के हर पार्ट तक पहुंच पाएगा तो ओशियन की फेनोमेना जो है उसको और डीपली स्टडी कर पाएगा, सेंसर्स लगा पाएगा, टेम्परेचर चेंज कैसे हो रहे हैं वो सारी चीजें डेवलप हो पाएंगी। तो सेकंड ये जो कंपोनेंट है, जो मिशन है, उसमें ये भी है developing ocean climate change advisory services. Ocean climate change कैसे होता है उसकी एडवाइजरी को डेवलप किया जा सके, जिससे कि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है डेकेडल टाइम स्केल पे, डेकेडल मतलब 10 ईयर में जो क्लाइमेट चेंज होगा उसको पता लगाया जा सके। ये सेकंड कंपोनेंट है इस मिशन का। मिशन का थर्ड कंपोनेंट क्या है? थर्ड कंपोनेंट है फ्लोरा एंड फौना को सर्च करना, इंक्लूडिंग माइक्रोब्स, ठीक है, और इसको सस्टेनेबली यूटिलाइज करना। सी बेड में जनरली आपको इस तरह का फ्लोरा और फौना देखने को मिलेगा। ये फ्लोरा फौना भी देखने को मिलता है, लेकिन बहुत गहराई में नहीं, थोड़ा ऊपर ही छिछले में देखने को मिल जाता है। तो ये इसको स्टडी करना और इसको कैसे सस्टेनेबली यूटिलाइज किया, किया जा सकता है उसके बारे में ये थर्ड कंपोनेंट कहता है। फोर्थ कंपोनेंट ये कहता है कि हाइड्रोथर्मल मिनरल जो है उनको आइडेंटिफाई करना। अब कुछ लोगों को लगेगा हाइड्रोथर्मल मिनरल क्या है, तो हाइड्रोथर्मल मिनरल का मैं यहाँ पे आपको डेफिनेशन दिया हुआ है कि क्या है, accumulation of variable minerals which form from hot water circulating in earth crust. Earth का जो क्रस्ट है वहां पे हॉट वाटर के सर्कुलेशन से जो मिनरल्स बने और सी बेड पे आ गए, उन्हीं को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइड्रोथर्मल मिनरल बोलते हैं। हाइड्रोथर्मल क्यों? क्योंकि हॉट वाटर मैग्मा वगैरह के सर्कुलेशन से बने हुए हैं। ऐसा कुछ दिखेगा आपको, हाइड्रोथर्मल मिनरल जो है कुछ इस तरह से दिखते हैं। तो इनका खोज करना, इनका एक्सप्लोरेशन करना, ये आपका फोर्थ कंपोनेंट है इस मिशन का। और क्या है फिफ्थ कंपोनेंट ये है कि स्टडी करना है, अभी बनाना नहीं है, स्टडी करना है और प्रिपेयर करना है इंजीनियरिंग डिजाइन। किसका? डीसैलिनेशन प्लांट का। डीसैलिनेशन मतलब जो ओशियन वाटर है, नमकीन खारा पानी, उस खारे पानी से हम लोग साफ पानी बनाएंगे, मीठा पानी बनाएंगे जो पीने में और बाकी चीजों में यूज किया जा सके, उसको हम लोग बोलेंगे डीसैलिनेशन प्लांट्स। तो उस डीसैलिनेशन प्लांट का प्रिपेयरिंग का स्टडी और इंजीनियरिंग डिजाइन करना है। और ये डीसैलिनेशन प्लांट कैसा होना चाहिए? वैसा होना चाहिए जो ऑफशोर, ऑफशोर मतलब वहीं पे जो ओशियन थर्मल एनर्जी को कन्वर्ट करके हम लोग डीसैलिनेशन प्लांट को चला सके। उसके लिए हमें अलग से एनर्जी नहीं खर्च करना पड़ी है, खर्च करना पड़े, जो भी ओशन एनर्जी है, थर्मल एनर्जी, उसी को यूज करके हम लोग ये प्लांट चला सके। इसका स्टडी करना, अभी डिजाइन प्रिपेयर करना है, बनाना नहीं है। और साथ साथ छठा कंपोनेंट क्या हो गया? छठा कंपोनेंट ये होगा कि ओशियन बायोलॉजी और इंजीनियरिंग में लोगों को, स्टूडेंट्स को ग्रूम करना है, एक्सपर्ट्स को ग्रूम करना है कि ओशियन बायोलॉजी और इंजीनियरिंग का इंडस्ट्रियल अप्लायंस किया जा सके। अंदर जो भी फ्लोरा और फौना है, ठीक है, उससे क्या क्या मेडिसिन वगैरह बनाया जा सकता है, वो ओशियन बायोलॉजी के अंदर आ जाएगा। और इंजीनियरिंग में टेक्नोलॉजी में कैसे यूज किया जा सकता है, ये कंपोनेंट के लिए जो भी टेक्नोक्रेट्स हैं, जो भी साइंटिस्ट है, जो भी इंटरेस्टेड पर्सन है, उनको ग्रूम किया जा सके और बिजनेस वगैरह उससे फैसिलिटेट किया जा सके। तो ये छह कंपोनेंट इस मिशन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। तो ये बात हो गई। और साथ साथ आपको यूएन की जो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी है, जो सी बेड अथॉरिटी पे पूरा डिसीजन जिसके पास रहता है, उसने इंडिया को central Indian ocean basin, Indian ocean basin आप समझ रहे हो, indian ocean बेसिन जो indian ocean है, सेंट्रल indian ocean बेसिन में उसने पचहत्तर हजार स्क्वायर किलोमीटर क्या कर दिया, अलॉट कर दिया एक्सप्लॉइटेशन के लिए पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स के। पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स मैंने बताया क्या होता है, जिसमें मैग्नीज, आयरन, निकल, ये सारी चीजें हैं, उसको एक्सप्लॉइट करने के लिए यूएन ने ऑलरेडी ये चीज क्या कर रखा है, सी बेड में इतना स्क्वायर किलोमीटर एरिया इंडिया को असाइन पहले से कर रखा है, दो तीन साल पहले ही कर रखा है। बाकी चीजें क्या है, तो बाकी चीजें ये हैं कि साइंटिस्टों का ये मानना है, एक्सपर्ट ये मानते हैं कि अगर हम उस पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स के एक फ्रैक्शन ऑफ पार्ट को भी अगर हार्नेस कर पाए, उसको अपनी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स के लिए मीट कर पाए, तो हमारी जो हंड्रेड ईयर्स, इंडिया के जो हंड्रेड ईयर्स की एनर्जी रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाएगी, क्योंकि 380 मिलियन मैट्रिक टन का पॉलीमेटालिक नोड्यूल वहां पे अवेलेबल है, जिसका हम फ्रैक्शन भी यूज कर पाते हैं, तो हमारी एनर्जी का एक मोस्ट पार्ट यूटिलाइज हो जाएगा। तो ये रहा इस लेक्चर से, इस टॉपिक से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन। इस पे आपको प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और इनफैक्ट मेंस में भी इससे क्वेश्चन बन सकता है, तो आप अच्छे से इस टॉपिक को प्रिपेयर कर लेना, ठीक है। इस टॉपिक में इतना ही। बाकी जो लोग सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, करंट अफेयर्स के लेक्चर जिनको चाहिए, एनसीईआरटी बैंकिंग, इसके लिए आप हमारा ऐप डाउनलोड करो और YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो। जय हिंद, थैंक यू।